अगर आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें मगर इनको हर्याना पंजाब हिंदुस्तान के किसान किस शक्ति नहीं मालो इनको ये नहीं मालो कि ये किसान दबने वाला नहीं है डरने वाला नहीं है ये मर जाएगा मगर अपने हक के लिए लड़ जाएगा फिर कहते हैं किसानों को अजादी दी किसान के हित में कानून बनाया अच्छा अगर ये कानून किसान के हित में था तो पार्लमेंट में आपने डिवेट क्यों नहीं कि पार्लमेंट में आपने विपक्स को बोलने क्यों नहीं दिया बिना कोई बातचीत आपने एक कानून क्यों पास किया यह सिस्टम है भाई और बेहनो चाहे वो MSP हो फूट कोप्रेशन हो प्रोक्योर्मेंट का सिस्टम हो मंडियों का सिस्टम हो यह एक सिस्टम है इससे आपकी रक्षा होती है इस पूरे के पूरे ढाचे से आपको सही दाम मिलता है ढाचे में कमी है इस बात को मैं मानता हूँ अमरिंदर सिंग जी भी मानेंगे सब मानेंगे जितनी मंडिया होनी चाहिए उतनी नहीं है जितना infrastructure, silos, सडके होनी चाहिए वो नहीं है सिस्टम को मजबूत करना है आज हिंदुस्तान में 40 km के अंदर एक मंडी होती है कि हमने मैनिफ्रेस्टों में लिखा ता हर चार किलोमेटर में हम एक मंडी लगाएंगे मगर नरेद में मोधी पूरे के पूरे धांचे को खतम कर रहे हैं कहते हैं मंडियों की कोई ज़रूरत नहीं हजारों मंडिय हैं हिंदुस्तान में हर मंडी में किसान मजदूर लोडर व्यापारी काम करते हैं पूरे हिंदुस्तान को देखे तो लाकों लोग काम करते हैं मंडिया बंद हो जाएंगे तो इनका क्या हो गए कहां जाएंगे अम्बानी अधानी तो पूरे को पूरे मामले को मेकनाईज कर देंगे मशीनों से काम निकालेंगे तो ये जो लोग मंडिया में काम करते है लाकों लोग ये सब के सब बेरोज़गार होंगे मोधी जी कहते हैं मैं इनको अजादी दे रहा हूँ अच्छा यहां हम सडक पर आए ये सडक कौन बनाता है कौन से पैसे से बनती है ये क्या अंबानी ने बनाई किया ये अधानी ने बनाई किया नई ये मंडिय टैक्स से बने मंडिय टैक्स से जो आप पैसा देते हो वो सडक बनाता है कि नरेंदर मोदी जी कहते हैं किसान अब कहीं भी अपना माल बेच सकता है अरे भाई सड़क नहीं होगी तो कहां जाएगा किसान कैसे जाएगा किसान सबक बनी मंडी टैक्स से मंडी टैक्स आपने खतम कर दिया सबक को आपने खतम कर दिया और फिर आप कहते हो किसान जहां भी जाना चाहे जा सकता है अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें